हेलो बच्चों, welcome back to the channel. Hope so आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर आप लोग क्लास नाइन्थ में किसी भी स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हो, एक अच्छे स्कूल में, लाइक आप जवाहर नवोदय विद्यालय में जाना चाहते हो या फिर कि आप केंद्रीय विद्यालय में जाना चाहते हैं या amu में जाना चाहते हो या jnu में जाना चाहते हो या फिर के sose में जाना चाहते हो, तो ये वीडियोस जो है आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। हम लोग एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं क्लास नाइन्थ के Entrance Exam के लिए, जिसका नाम है यशस्वी सीरीज़। आप लोग इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना, जिसमें फर्स्ट वीडियो है तो मैं इंट्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा दूंगा कि कैसे कैसे हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं, वो सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं स्टेम के लिए। अगर आप लोग स्टेम के लिए Entrance Exam देना चाहते हो तो उसमें हमारे तीन पार्ट आते हैं। सबसे पहला पार्ट आता है हमारा एप्टीट्यूड का, दूसरा आता है हमारा साइंस का, ठीक है, और तीसरा आता है हमारा मैथ्स का। हम लोग आज जो स्टार्ट करने वाले हैं वो हम लोग स्टार्ट करेंगे एप्टीट्यूड के फर्स्ट पार्ट से, जिसका नाम जो analogy का पार्ट है, ठीक है। analogy क्या होती है, ये सारी वीडियोस जो है ऑलरेडी पोस्ट हो चुकी है। हम लोग सेकंड टाइम रिवीजन कर रहे हैं और पहले वाली वीडियोस भी आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोग को ना मिले तो आप लोग मुझसे लिंक मांग लेना, मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा। हम सिलेबस में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं उसके ऊपर भी अगर आप लोग वीडियो चाहते हो तो आप लोग चैनल पे बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं आप लोगों को उसके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि हम लोग को कंटेंट क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है। मैथ्स की भी तैयारी जो है आप लोग की चैनल पे ही होगी और साथ में साइंस की तैयारी भी इसी चैनल पे होगी। और समय से पहले इस हर बार हम लोग हमेशा कहाँ से स्टार्ट करते थे, जनवरी में स्टार्ट करते थे, लेकिन इस बार हम लोग अगस्त में ही स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम लोग बहुत ही समय से तैयारी भी कर लेंगे, रिवीजन भी कर लेंगे और टेस्ट पेपर भी कर लेंगे, ठीक है। तो हम लोग को साइंस भी इसी चैनल पे पढ़ना है, मैथ्स भी पढ़ना है, मैथ्स की क्लासेस भी आपकी होंगी और साथ में एप्टीट्यूड भी होगा, ठीक है। तो हम लोग अपने स्टार्ट करते हैं आज analogy का पोर्शन। analogy में हमें क्या करना है, जिसमें analogy देखो एक वर्बल reasoning का पार्ट आता है, जिसमें हमें मिसिंग नंबर का टॉपिक करना है आज। कौन सा? मिसिंग नंबर का। आप लोग क्वेश्चंस कैसे करते हैं आप लोग ध्यान से समझना। कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगा और कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए दूंगा, ठीक है, और उसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। देखो यहाँ पे अब हम जो मैं आप लोगों को क्वेश्चंस दूंगा वो आप लोग सॉल्व कैसे करोगे, सॉल्व आप लोगों ने कर लिया, अब आपको कैसे पता चलेगा कि वो सही है गलत, तो उसके सॉल्यूशन आप लोग को जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को उसके सॉल्यूशन का PDF मिल जाएगा। देखो आज का जो क्वेश्चन है, जो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दूंगा, उसका PDF आप लोग को यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आप लोग क्लिक करेंगे, PDF होगा, उसको डाउनलोड करके क्वेश्चन कर लेना। उसके आंसर की वीडियो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी और उस वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन भी उसमें मिलेंगे। जिन बच्चों ने पहले तैयारी की उन बच्चों को पूरा आइडिया होगा, ठीक है। आप लोग भी धीरे-धीरे सीख जाएंगे अगर आप लोग नए हैं, क्लास एट्थ में हो तो आप लोग के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल, हेल्पफुल होने वाली है, ध्यान से देखें। आप लोग के लिए एक सरप्राइज़ लेकर आया हूँ, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
अगर आप लोग क्लास टेंथ में हैं और आप लोग Maths Olympiad की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसके लिए ये भी सोच के बहुत परेशान है कि आप लोग को कौन सी बुक परचेज़ करनी चाहिए जिससे आप लोग बहुत ही बेस्ट तरीके से प्रिपेयर कर पाओ, तो मैं आज आपके सामने एक बुक लेकर आया हूँ जो कि जीके पब्लिकेशन की बुक है Maths Olympiad के लिए। बहुत ही बेस्ट बुक है, आप लोग इसे परचेज़ कर सकते हैं। अब इस बुक्स की खास बात क्या है तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे, आप लोग को यहाँ पे स्क्रीन पे मैंने दिखा रखा है, इस बुक के अंदर बहुत ही अच्छे कंटेंट्स दे रखे हैं, जैसे real number, polynomial, quadratic equation और linear equation in two variable, मतलब टोटल 14 चैप्टर्स आप लोगों के दिए गए हैं जो Maths Olympiad में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। और ऐसा नहीं कि इसमें बस खाली आप लोगों को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही दिए गए, सबसे पहले टॉपिक्स को एक्सप्लेन किया गया है और उसके बाद आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। लास्ट में मॉडल टेस्ट पेपर भी दिए गए हैं, दो मॉडल टेस्ट पेपर है। और इस बुक के जो चीफ एडवाइज़र है वो पहले के हमारे आईएएस वगैरह है और आईआईटीएंस है, तो बहुत बुक जो है आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट है। और साथ में आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि बुक के बिल्कुल लास्ट वाले पोर्शन पे आप लोगों को ओ एम आर शीट भी दे रखी है जिससे आप लोग प्रिपेयर कर सकते हो। बुक को कैसे परचेस करना है उसके लिए मैं लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ध्यान रखिएगा कि जीके पब्लिकेशन की ओरिजिनल बुक आप लोगों के पास होनी चाहिए अगर आप लोग Maths Olympiad के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। कैसे परचेस करना है उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाके क्लिक करके बुक को परचेस कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देखो, सामने हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें एक पैटर्न दिया गया है जिसमें है three nine twenty seven eighty one two hundred forty three. इसके लिए हमारे पास चार ऑप्शन है। एक है हमारा फोर हंड्रेड एटी सिक्स, एक ऑप्शन है हमारा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, एक ऑप्शन है हमारा नाइन हंड्रेड सेवेंटी टू और एक ऑप्शन है हमारा थ्री हंड्रेड फिफ्टी नाइन। चार ऑप्शन है हमारे पास। हमें ऐसे क्वेश्चंस में क्या देखना पड़ता है, हमें ऐसे क्वेश्चंस में देखना पड़ता है कि पैटर्न किस तरीके का बन रहा है। देखो, या तो इवन ऑड का पैटर्न बन रहा होगा, या तो स्क्वायर का पैटर्न बन रहा होगा, या तो क्यूब का पैटर्न बन रहा होगा। तो ऐसा ही हमें पैटर्न का सबसे पहले पता लगाना है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन, एट्टी वन थ्री जा टू हंड्रेड फोर्टी थ्री। यानी कि हर एक नंबर जो है वो थ्री से जब मल्टीप्लाई हो रहा है तो वो अगला नंबर आ जा रहा है। नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो एट्टी वन आ जाएगा। तो इसी तरीके से टू हंड्रेड फोर्टी थ्री को जब हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। तो हमारे पास एक ये ऑप्शन होता है, एक ये ऑप्शन होता है, लेकिन आगे भी सॉल्व करना पड़ेगा। फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी कि ये वाला ऑप्शन जो है साफ साफ हमें दिख गया कि ये बी ऑप्शन सही होगा। और थ्री टू जा सिक्स और one seven, seven hundred twenty nine is the correct answer. Hope so आप लोगों को पहला क्वेश्चन जो है वो बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर टू हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है।
कोई भी प्रॉब्लम होगी आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, सारे डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे। डाउट सेशन की क्लासेस अलग से लगेंगी, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर टू है आप लोगों का, इसमें कहता है one six twelve nineteen twenty seven and question mark option है आपके पास थर्टी एट, थर्टी फाइव और आगे है आप लोगों का सी है आपका थर्टी सिक्स और डी ऑप्शन है आप लोगों का फिफ्टी फोर। कैसे करेंगे हम लोग, देखो कितने का डिफरेंस है, प्लस फाइव का, यहाँ पे कितने का डिफरेंस है सिक्स, वन के बाद two three four five six, two three four five six, five का डिफरेंस, सिक्स के बाद seven eight nine ten eleven twelve, plus six, twelve to nineteen, plus seven, nineteen to twenty seven, plus का एट, तो इसमें प्लस का नाइन कर दोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन में नाइन ऐड करो, नाइन और seven sixteen, one thirty six, thirty six कौन सा ऑप्शन है, C option is the correct answer. Clear. चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो यहाँ से। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा कहता है two six fourteen thirty sixty two. Option हमें इसके लिए दिया गया है one hundred twenty six, B option है one hundred twenty eight, C option है वन हंड्रेड ट्वेंटी और डी ऑप्शन है वन हंड्रेड थर्टी और ई वाला जो ऑप्शन है वो आपका है none of this, none of this. ठीक है, क्या पैटर्न बनेगा ध्यान से देखना। अगर मैं टू में फोर ऐड करता हूँ, कितना फोर ऐड करता हूँ तो कितना बन गया, सिक्स बन गया। सिक्स में कितना ऐड होगा, एट ऐड होगा, कितना होगा एट। फोर्टीन में कितना ऐड होगा, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, यानी कि फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन ऐड होगा। ठीक है, और इसमें कितना ऐड होगा थर्टी टू, यानी कि देखोगे तो फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, यानी कि अगले सिक्सटी टू में सिक्सटी फोर ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, तो कितना हो जाएगा one hundred twenty six and one hundred twenty six यानी कि A is the correct answer. इसी तरीके से हमें क्या करना है, सीरीज बनानी है, पैटर्न बनाना है कि क्या पैटर्न बन रहा है, उस चीज़ को हमें ध्यान देना है। चलो दो क्वेश्चन और हम लोग करते हैं इस वीडियो में। अगर आप लोग को ऐसा लगेगा कि आप लोग को सीरीज़ वगैरह समझ में नहीं आ रही, कोई भी जो है पार्ट समझ में नहीं आएगा, तो आप लोग तुरंत कमेंट सेक्शन में बता देना, उसके ऊपर कुछ और एडिशनल क्वेश्चंस जो है वो करवा दिए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखो आप लोग, क्वेश्चन नंबर फोर में हमें कहता है एट है, forty eight, sixteen, ninety six, thirty two, then question mark. ठीक है, ऑप्शन है हमारे पास one hundred ninety two, one hundred fifty और सिक्सटी फोर, और डी ऑप्शन है हमारा two hundred eighty eight and E option है वन हंड्रेड ट्वेंटी एट। पैटर्न क्या बन रहा है? एट में तो यहाँ पे देखोगे फोर्टी एट, यहाँ पे इसका डबल हो जा रहा है, यहाँ पे इसका डबल हो जा रहा है, तो एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन टू जा थर्टी फोर, यानी कि एक एक स्किप होके हो रहा है। और यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन्टी सिक्स हो गया, तो अगला नंबर जो है इसको स्किप करके यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो 96 को जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स टू जो ट्वेल्व का टू कैरी वन, और नाइन टू जो एटीन और nineteen, one hundred ninety two है ऑप्शन में, A is the correct answer. Hope so सभी को समझ में आ रहा होगा, कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। एप्टीट्यूड के हमारे कम से कम दस से बारह क्वेश्चन आते हैं और हर एक क्वेश्चन चार नंबर का होता है, ठीक है। तो लगभग पचास से साठ नंबर जो है वेटेज रखता है साढ़े तीन सौ में से। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा two eight fourteen twenty four thirty four forty eight, then question mark. A option है हमारा सिक्सटी सिक्स, बी ऑप्शन है हमारा सिक्सटी टू, सी ऑप्शन है हमारा फिफ्टी एट, डी ऑप्शन है हमारा सिक्सटी फोर और ई ऑप्शन है हमारा एट्टी। क्या आंसर होगा? देखो टू में मैंने कितना ऐड किया, सिक्स ऐड किया, एट हो गया। एट में कितना ऐड किया मैंने, सिक्स ऐड किया। फोर्टीन में मैंने कितना ऐड किया, टेन ऐड किया। यहाँ पे कितना ऐड किया, टेन ऐड किया। उसके बाद यहाँ पे मैं कितना ऐड करूँगा, थर्टी फोर में फोर्टीन ऐड करूँगा। तो जाहिर सी बात है दो बार अगर सिक्स ऐड हुआ, दो बार टेन ऐड हुआ, तो दो बार फोर्टीन ऐड हो जाएगा। तो फोर्टी एट में क्या कर दो, फोर्टीन ऐड कर दो, तो टू और कैरी वन, फोर फाइव सिक्स, कितना आंसर हो गया, सिक्सटी टू। तो B is the correct answer. इसी तरीके से आप लोगों को सीरीज वाले क्वेश्चंस करने हैं। होप सो आप सभी को समझ में आए हो। अभी तक तो बच्चों हम लोगों ने क्या किया, नंबर सीरीज के क्वेश्चन किए। आने वाली वीडियो में हम लोग अल्फ़ाबेट सीरीज वाले क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग के लिए एक एक पार्ट आता रहेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर चैनल पे नए हो, और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। कोई भी प्रॉब्लम हो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। All of you thank you for watching the video, stay connected and be updated.